तो friends आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो estimated monthly earning है वो 2 Tesla Model 3 से लेके 4 और यहाँ पे यह SpaceX ride share program इतनी तक earning है इसकी monthly earning यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो way है पहले dollar लिखाता था कि कितने dollar हुई है अब यहाँ पे इनोंने इस channel के earning इतनी ज़्यादा है यहा यहाँ पे earning अब इस तरीके से दिखाई जाती है तो मैं इसको आपको मतलब समझा देता हूँ कि इसकी earning कितनी हो रही है monthly यह kids content का related channel है और इस पे जादतर motu patto karton की videos यह आपको देखने को मिलती है तो यहाँ पे 2 Tesla Model 3 है ठीक है तो मैंने यहाँ पे इस सर्च किया तो इस model क प्राइज जो है यह Tesla गाड़ी इसका प्राइज 50.70 लाग के आसपास आएगा और यह 21 दिसंबर तक हो सकता है launch हो अभी launch भी नहीं है फिर भी इसके estimated earning इसकी हो रही है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 50 से 70 लाग minimum यह तो एक का प्राइज है और यहाँ पे लिखा हुआ है 2 मतलब इसकी दुगनी income इससे start होती है और उसके यहाँ पे लिखा हुआ है 4 यहाँ पे लिखा है SpaceX राइट शेर प्रोग्राम यह जो प्रोग्राम है एक यह minimum यहाँ पे आप देख सकते हैं 275 के डोलर से शुरू होता है minimum तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ यहाँ पे 275 के प्रोड से उपर earning हो रही है इसकी monthly ठीक है कितनी ज़्यादा कमाई यह कर रहे हैं kids content से आप यहाँ पे देख सकते हैं और yearly तो इसकी बहुती ज़्यादा earning हो रही है तो इस तरीके का content मैं आपको आज किस वीडियो में सिखाने वाला हूँ हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल विकास्त्रीवन टैक में तो फ्रेंट्स आज किस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ kids content के बारे में और मैं आपको सिखाने वाला हूँ आज किस वीडियो में कि आप कैसे मोटू पतलू कार्टून वीडियो बनाकर यूट्यूब से लाखा रुपय अर्णिंग कर सकते हैं बहुत अच्छी खासी इंकम आप यूट्यूब से जनरेट कर सकते हैं kids content का जो ये मोटू पतलू वाला कार्टून है ये चोटे बच्च कि इससे earning होती है तो इसमें वीडियो को कैसे edit करना हैं कैसे वीडियो बनानी हैं सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं सिखाने वाला हूँ तो वीडियो बहुत ही जादा informative है वीडियो का कोई भी step आप बिल्कुल भी miss मत करना क्योंकि अगर आपको step भूल जाएंगे तो हो इस तरह की कोई tension लेने की जुरुत पड़ेगी और नहीं आपको आगे चलके future में भी कोई problem होने वाली है तो वीडियो बहुत ही जादा informative है तो वीडियो को पूरा last तक ज़रूर देखेगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज म आपने mobile phone की screen के उपर जैसे कि आप लोग देख सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको YouTube पे लेके चलता हूं YouTube पे मैं आपको लेके आया और मैं आपको सबसे पहले life proof दिखा देता हूं दुबारा से कि वह कौन सा channel है तो मैं यहाँ पे search करता हूं और यहाँ पे मैं आपको search करन लेते हैं channel को आप देख सकते हैं यहाँ पे 43.8 million subscribers है और इन्होंने 42 के करीब वीडियो डाल दी है 4.2 के वीडियो इन्होंने डाल दी है ठीक है आप देख सकते हैं यहाँ और यहाँ पे अगर हम इनकी videos में जाए और यहाँ पे हम popular videos पे click करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 140 million, 39 million, 34 million, 32 million, 30 million, 12 million, 12 million जो देख सकते हैं Mostly, जो है More to Patloo, जो cartoon है, उस type की video बनाते हैं, cartoon type वीडियोज बनाते हैं ठीक है, आप देख सकते हैं, यहां पे इन्होंने 3 मिनट की बनाई है, यहां पे 30 seconds की है फिर 3 मिनट की है ठीक है यहाँ पर इस तरीके की वीडियो है और सब में millions में views हैं आप check out कर सकते हैं खुद इस channel को जाके और मैंने आपको starting में जो earning proof दिखाया था वो भी इसी channel का दिखाया था वो भी मैं आपको यहाँ पर एक बार दुवारा दिखा देता हूँ तो मैं यहाँ पर बहार आ जाता हूँ और chrome पर जाता हूँ मैंने उस channel को open किया हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ ठीक है मैं zoom करके आपको थोड़ा से दिखा देता हूँ यह देख सकते हैं wood kids 43.8 million subscribers और यहाँ पर यह रही इनकी earning estimated earning ठीक है जो मैंने आपको starting में दिखाई थी तो हम वापिस से इस channel पर आ जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह वो channel है kids content है इसमें आपको ना face दिखाने की जरूरत है ना voice की जरूरत है बस आपको cartoon वीडियो बनाके और YouTube से आप लाखर रुपे कमा सकते हैं मैंने आपको इनकी earning का सारा कुछ दिखाया भी था starting में तो अब यह वीडियो आपको कैस सर्च करना है यहाँ पर लिख सकते हैं मोटू पतलू सिंपल आपको यह लिखना है मोटू पतलू और सर्च करना है सर्च करने पर आपके सामने काफे सारी games आ जाएंगी तो इसमें आपको सबसे उपर वाली मोटू पतलू speed racing एक इस game को आपको install कर लेना है मैंने install कर रखी ह ठीक है और दूसरी आपको मोटू पतलू cooking एक इस game को install कर लेना है ठीक है मैंने दोनों games install कर रखी है उसके बाद हम बाहर आ जाएंगे और यह हमारे icon कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे हमें जो आप आपको वीडियो स्पीड रेसिंग वाली game को open कर लेता हूं आपको बताता हूं कैसे खेलना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं play का option आ जाएगा ठीक है play पे click करेंगे play पे click करने पे आपके पास यह daily reward होता है ठीक है collect पर ना चाहें वह आप कर सकते हैं पर मैं अब इसे cancel कर रहा हूं ठीक ह back आजाएंगे यहाँ back पे click कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे इस तरीके की आजाएगी यह ads जो भी आए उसे बंद कर देना है आपको यहाँ पे play का एक option दिखाई देगा आपको ठीक है यहाँ पे play पे आपको बीच में click कर देना है first level select कर लेना है ठीक है यहाँ से आप select क जाएगा यह कुछ टिप्स है ठीक है यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से है ठीक है यहाँ पर गेम यहाँ पर यह चोर है ठीक है यहाँ पर मोटू पतलू के सारे इस तरीके से आपको record करना है, यह दोनों यहाँ पर आ जाएंगे, अब यह किस तरीके से आगे चलेंगे, वो यहाँ पर आपको सारे symbols दे रखें हैं, ठीक है, यहाँ पर यह देख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से यहाँ से यह back का, ठीक है, यहाँ से यह आगे का है, ऐसे इस इसे चलाएंगे इनको, फिर से ऐसे चलाएंगे, तो इस तरीके से आपको record कर लेना है, ठीक है, यह आप देख सकते हैं, तो आपको अपने according जैसे आप game खेल रहे हैं, उस तरीके से 2 मिनट की, 3 मिनट की record कर लेनी हैं, बच्चे इनको देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरीके से, आप भी अपने तरीके से खेल लेना, मैंने कुछ ज़्यादा खेली नहीं है, ठीक है, तो बच्चों को यह बहुत पसंद आती है, इस तरीके से आपको एक दो मिनट की record कर लेनी है, उसके बाद आपको इसे stop कर देना है, आपके में screen recorder on होगा, तो यह record हो जाएगी, उसके बाद हम इस game से बहारा जाएंगे, अब आपको दूसरी game को play करना है, मोटू पतलो cooking वाली जो हमने download करे थी, उस game को play करेंगे, तो यहाँ पर आपको quick play पे click कर देना है, quick play पे आप जैसे ही click करेंगे, तो यह इस तरीके का है, target है आपका, ठीक है, यह जो मांगेंगे वो इनको खिलाना पड़ता है, जैसे यह हो गया, यह दे दिया, ठीक है, इस तरीके से खिलाना है इनको, ठीक है, ज्यादा मेरे को खिलनी नहीं आती है, ठीक है, इसमें यह खिला दिया इसको, इस तरीके से कुछ भी खिला देन भाईन को जो यहां पर मांग रहे हैं यहां त्रीकμέसे तरीके से इसको भी कुछ खिला दिया हमा इसको और ऊमलेट और यह तरीके से आपको record कर लेनी ही वहार आ हमें एक एडिटर के अंदर जाना है, जिसमें हम अपनी वीडियो को एडिट करेंगे, तो उसके लिए काइन मास्टर अप्लिकेशन, आप सभी के फोन में होगी, तो हम उसे ओपन कर लेते हैं, काइन मास्टर अप्लिकेशन को, तो यहाँ पे मैंने काइन मास्टर अप्लिकेशन को ओपन कर लिया है, उसके बाद हमें आप सेंटर में, प्लस का जो आइकन है, इस पे क्लिक करना है, और यहाँ से 16 रेशियो 9, जो हमारा यूट्यूब वीडियो का रेशियो है, हमें वो स्लेक्ट कर लेना है, और अपनी जो वीडियो हमने रिकोर्ड करी थी, उन सब को हमें यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है, जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे, गैलरी खुल जाएगी, और वहां से हम उस पार्ट को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है तो मैं पहले part को select करता हूँ और यहां से जो यह second वाला option है कैंची के आगे इस पे हमें click करता हूँ pen and zoom का यह option है तो मैं इसको यहां से पकड़के zoom कर लेता हूँ थोड़ा सा ठीक है जैसे मैं यहां पे zoom ले आया यहां पे कर दिया इसको इतना ठीक है उपर नीचे बराबर यहां पे zoom कर दिया इसको उसके बाद मैं इसे बराबर का जो निशान है इस पे click करके ok कर देता हूँ तो यह पूरा यहां तक हो गया ठीक है उसके बाद इसमें और थोड़ी सी editing करते हैं वो कैसे करें जैसे मैं इसमें से थोड़ा थोड़ा part trim कर लेता हूँ यहां पे जैसे मैं यहां पे यह मोटू पतलो निकल रहे है ठीक है और यहां पे यह दोनों एक साथ होंगे तो यहां पे मैं इस part को थोड़ा सा zoom कर लूँगा यहां से cut कर देता हूँ split कर दूँगा ऐसी मैं थोड़े थोड़े पार्ट यहांसे cut कर देता हूँ यहांसे फिर cut कर लेता हूँ split कर दिया, ठीक है इस तरीके से आप cutting कर सकते हैं जिसे देखने में यह थोड़ा अच्छा लगता है ठीक है, जिसे यहां पे फिर से cut कर दिया split कर दिया अब इन cutaway parts को क्या करना है जैसे ये वाला पहला part है इसको तो ठीक है दूसरे वाले part पे हम click करेंगे और इसको फिर से pen and zoom करेंगे तो यहाँ पे और थोड़ा हम zoom कर लेंगे जहाँ पे ये दोनों एक साथ आते हैं ठीक है उसके बाद done कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं play करके सबसे पहले आपको एक चीज़ और करनी है इसमें play करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ आपको इसकी voice बिलकुल mute कर देनी है ठीक है जो भी आपने record किया तो हम इस पे voice पे जाएंगे और इससे zero कर देंगे second वाले part की भी voice zero कर देंगे ठीक है ऐसी हमें सारे parts की voice जो है वो बिलकुल zero कर देनी है ठीक है उसके बाद इसकी भी सब को select करके हम ऐसी ही zero कर लेंगे और यह जो हमने second कर रही है इसको भी हम zero कर लेंगे उसके बाद हम यहाँ पे वापिस आएंगे आप मैं आपको यहाँ पे इससे थोड़ा सा play करके दिखाता हूँ जो मैंने effect लगाया था दूसरे में यह देखे इसके बाद जो अगला part है यह कैसे zoom हो गया ठीक है और यहाँ तक जूम गया फिर अपिस हो गया ठीक है उसके बाद फिर zoom होगा इसमें थोड़े से आप अपने तरीके से editing कर दें अच्छे सी ठीक है और जो हमारा यह दूसरा part आएगा इसके बाद यहाँ पे खतम होके तो उस दूसरे part में भी आप उसे select करेंगे pen and zoom करेंगे इसकी भी screen को बड़ा कर देंगे ठीक है इस तरीके से यह पड़ी होगी उसके बाद यहाँ पे बराबर पे टिक करके ओके कर देंगे तो यह पूरे पे आ गई तो इस तरीकी video आप create करेंगे अब इसमें बात आती है जब तक इसमें sound नहीं होगी जब तक बच्चे इसे देखेंगे नहीं क्योंकि बिना sound की उन्हें मजा ही नहीं आएगा इसे देखने में तो अब हमें इसमें sound लगानी है तो यहाँ पे दो तरीके हैं एक तो है कि आप no copyright music जो है वो वाला music यहाँ पे डालें जिस पे copyright नहीं आता non copyright music होते हैं वो वाला music आप youtube library से ले सकते हैं ठीक है वहाँ से आप download कर सकते हैं studio से youtube के अंदर से या फिर आप इसमें अपनी voice डालें तो अपनी voice डालना बहुत ज़्यादा असान है और मैं आपको suggest भी यह करूँगा कि आप music की जंगय अपनी voice में डालें जो भी इस वीडियो में यह कर रहे हैं उस तरीके से आप इस वीडियो में बोलें जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं आपको record करके बता देता हूँ जैसे REC यहाँ पे लिखा हुआ है आप देख सकते हैं record का एक option है आपको इस पे click करना है अब यहाँ से आप जैसे start पे click करेंगे तो recording शुरू हो जाएगी तो यहाँ पे किस तरीके से record कर सकते हैं आप देख सकते हैं जैसे मैं आपको normally करके दिखा देता हूँ जैसे start पे click करेंगे तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि सब सो रहे होते हैं और अचानक से चोर आ जाते हैं जो बहुत सारी चोरी करके समान लेके भाग रहे होते हैं तो यहाँ पे एक पुलिस वाला होता है जो उसे रोकने की कोशिश करता है और यहाँ पे एक और करेक्टर होता है जो देखिए पुलिस वाले को मार देते हैं और एक दूसरे करेक्टर मोटू पतलो को help के लिए पुकारता है और यहाँ से वो दोनों निकलाते हैं ठीक है तो इस तरीके से आप रिकोर्ड कर सकते हैं अपनी वोईस को ठीक है इस तरीके से कोई स्टोरी जो आप देख रहे हों इसमें उस तरह की स्टोरी बनाके आप रिकोर्ड कर सकते हैं और इसमें अगर आप अपनी वोईस डालेंगे तो आपका जो चैनल है वो 101% मॉनिटाइज होगा आपकी वीडियो में भी कोई कॉपिराइट नहीं आएगा इस तरीके से अगर आप एडिटिंग करेंगे मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बताया है ठीक है इसके बाद इसको एक्सपोर्ट कैसे करना है सेव कैसे करना है वो भी सीख लीजिये एडिटिंग करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर जो यह एरो शेयर का जो ओप्षन है आपको इस पे क्लिक करना है इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको जो यह 55 पल है आपको इसके अंदर लाके एक्सपोर्ट करना है इसको ठीक है मैं भी करके नहीं दिखा रहा क्योंकि यहाँ पे आपको मैंने बता दिया कि किस तरीके से एक्सपोर्ट करना है एक्सपोर्ट करने के बाद आप इसे YouTube पे अपने चैनल पे अप्लोड कर लेना ठीक है और आप भी इस तरीके कार्टून वीडियो बना के महीने के लाखर रुपे YouTube से असानी से कमा सकते हैं तो फ्रेंड्स उमीद काता हूँ आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेस्चन है कोई क्वेरी है तो आप मझे नीचे कमेंट सेक्षन में कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर ज़रूर करें थैंक यू